Bulandshahr के Sikandarabad में एक महिला को सांस लेने में दिक्कत हुई, जिसके लिए घरवाले ऑक्सीजन सिलेंडर लेकर आए और उसे खुद ही फिट करने लगे, लेकिन सिलेंडर ठीक से फिट नहीं हुआ, ऑक्सीजन गैस लीक हुई और जोरदार धमाका हुआ। धमाका इतना भयावह था कि इसमें एक साथ तीन पीढ़ियां समाप्त हो गई। एक साथ जब 6 लोगों का जनाजा निकला तो पूरा इलाका शोक में डूब गया। नमस्कार, मैं हूं महिमा शर्मा और आप देख रहे हैं AajKiKhabar. दरअसल ये पूरा मामला Sikandarabad की आशापुरी कॉलोनी का है। यहाँ महिला की जान बचाने के लिए अस्पताल से ऑक्सीजन सिलेंडर लाया गया, लेकिन वो ब्लास्ट हो गया और पल में ही दो मंजिला मकान धाराशाही हो गया। घटना के समय घर में 24 लोग मौजूद थे। वहीं हादसे में पति पत्नी समेत 7 लोगों की मौत हो गई। और जब मंगलवार यानी कि 22 अक्टूबर को एक साथ जनाजे उठे तो लोगों की आंखें छलक पड़ी। रो रो कर परिवार का बुरा हाल है। मरने वालों में 3 साल की बच्ची भी शामिल है। अचानक हुए धमाके से पड़ोसियों के साथ कॉलोनी के लोग भी सहम उठे। धमाके की आवाज के बाद लोग दौड़कर घटनास्थल पर पहुंचे। सूचना पर पुलिस एम्बुलेंस भी पहुंच गई। लोगों की मदद से मलबे में दबे लोगों को बाहर निकाला गया, लेकिन 7 लोगों की मौत हो गई। सुनिए मृतकों के परिजन ने क्या बताया।
वो मेरे सास ससुर थे, साले हैं, मेरी बीवी थी और मेरे बच्चे। दो बच्चों की मौत हुई, एक तीन साल की थी और नौ महीने की गर्भवती थी। तो कुछ नहीं, परसों दवाई, इनकी तबीयत ख़राब थी मेरी सास की, दादरी से दवा लाई और यहाँ पे आ गई। इनकी सांस में दिक्कत हुई, ऑक्सीजन सिलेंडर मंगाया इन्होंने, तो मेरी बीवी अपनी मम्मी के साथ ही आ गई थी यहाँ कि दो दिन मैं भी रह जाऊँगी, तुम मुझे दो दिन बाद लेने को आ जाना। बस शाम को पाँच बजे तो बात हुई है, उसके बाद में कोई बात नहीं हुई। मेरे पे फ़ोन आया कि ऐसे ऐसे वहाँ पे सिलेंडर फट गया है और कोई नहीं बचा। मैंने आके देखा तो यहाँ पे कुछ नहीं था, सब जेसीबी से निकाल निकाल के लेके जा रहे थे। मेरी बीवी भी उस टाइम पे वारदात मौके पे ख़त्म हो गई थी। जो मेरे दो साले हैं वो भी ख़त्म हो गए हैं और दो की गंभीर हालत बताई जा रही है। एक।
इस पूरी घटना का सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया, जिसमें देखते ही देखते अचानक से जोरदार धमाका हुआ। वहीं आसपास के लोगों ने बताया कि विस्फोट की आवाज से ऐसा लगा कि किसी ने बम गिरा दिया हो। काफी दूर तक मकानों में रहने वालों को ऐसा महसूस हुआ जैसे भूकंप आया। मोहल्ले वालों ने पुलिस प्रशासन को सूचना दी। सूचना मिलने पर भारी बल मौके पर पहुंचा। जेसीबी की मदद से मलबे को हटाकर लोगों को बाहर निकाला गया। वहीं घटना पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी संज्ञान लिया। सीएम ने घायलों के उचित इलाज की व्यवस्था सुनिश्चित करने के लिए भी निर्देश दिए हैं। सीएम ने घायलों के जल्द ठीक होने की कामना भी की। फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए AajKiKhabar.